नमस्कार दोस्तों, welcome to value addition. दोस्तों वैल्यू एडिशन का आज का जो एपिसोड है ये उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है जिन्होंने higher pension का Joint Option Form भरते हुए गलती कर दी थी। दोस्तों अगर आपके हाथ से Joint Option Form भरते हुए गलती हो चुकी है तो चिंता करने की कोई बात नहीं है। EPFO ने आपके लिए एक delete button का ऑप्शन लाया है और उसी चीज़ का लाइव डेमो मैं आज आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। दोस्तों बहुत सारे चैनलों ने इस delete button के ऊपर में एपिसोड बनाया, लेकिन ऐसा कोई भी चैनल मुझे नहीं दिखा जहां पर लोगों ने इसका लाइव डेमो दिखाया होगा कि जब आप ये फॉर्म भरेंगे तो आप इस delete button को यूज़ कैसे कर सकते हैं और उसको delete करने के बाद में क्या सच में आपको फिर से ऑप्शन मिलता है एक नया फॉर्म भरने का या नहीं। तो आइए दोस्तों सीखते हैं कि delete button को इस्तेमाल कैसे किया जाए। दोस्तों इस बटन को इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपको आपके EPFO अकाउंट में लॉगिन होना पड़ेगा, अपने फॉर्म का जो इनिशियल सबमिशन आपने किया था उसको देखना पड़ेगा और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि उस स्टेप से आप delete button को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगर आपको आज के इस delete button के बारे में समझना है तो आपको सबसे पहले लॉगिन करना पड़ेगा आपके EPFO अकाउंट में, जहां पर आपने फॉर्म सबमिट किया है। आपको अपना यूएएन नंबर वगैरह सब भरना पड़ेगा और उसके बाद आप इस तरह की स्क्रीन पर आएंगे जहां पर आपको दिखेगा आपका फॉर्म जो आपने सबमिट किया था उसकी डिटेल्स। और दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आपको दिख रहा है, यहाँ पर जनरली आपको दिखाया जाएगा pending for approval at employer side. अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप चाहें तो आपका जो प्रीवियसली फिल किया हुआ फॉर्म है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो नीला बटन यहाँ पर दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक कर कर। दोस्तों जब आप इस नीले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका प्रीवियसली फिल्ड फॉर्म ओपन हो जाएगा, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपने क्या क्या भरा था, क्या नहीं भरा था और कहाँ आपकी गलती हो गई थी, वो सब चीज़ें आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। अब दोस्तों इस पर्टिकुलर फॉर्म का जिसको मैं आपको दिखा रहा हूँ उस फॉर्म में अगर देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर एक गलती हो गई थी। ये जो महाशय है ये ऑलरेडी रिटायर हो चुके थे और इनके पीएफ में कोई भी पैसा नहीं था, लेकिन फिर भी यहाँ पर गलती से इन्होंने ये चीज़ मेंशन कर दी थी कि उनके पीएफ में पैसा है और वहाँ से रिकवर कर लिया जाए, और उन्होंने ये एक गलती यहाँ पर कर दी थी। यहाँ पर एक्चुअल में इनको लिखना चाहिए था कि मेरे पीएफ में कोई पैसा नहीं है, इनको नो ऑप्शन सिलेक्ट करना चाहिए था और नीचे इन्होंने अंडरटेकिंग देना चाहिए था कि जब भी EPFO मुझसे पैसा मांगेगा तो मैं पैसा देने के लिए तैयार हूँ। और दोस्तों जब से इन महाशय के हाथ से गलती हो चुकी थी, ये महाशय बहुत परेशान थे और लकीली EPFO ने अभी यहाँ पर इसको रेक्टिफाई करने का तरीका दे दिया है, एक delete button दे दिया है जिसको क्लिक करने के बाद में आप अपना एग्जिस्टिंग एप्लीकेशन कैंसिल कर सकते हैं, delete कर सकते हैं और एक नया एप्लीकेशन भर सकते हैं। और इसी का मैं आज आपको लाइव डेमो देने वाला हूँ इन महाशय के एग्जाम्पल से। अब दोस्तों जैसे आप इस एप्लीकेशन को बंद कर देंगे आप वापस से उस स्क्रीन पर आ जाएंगे जहां पर हमारा एप्लीकेशन का डिटेल्स दिया गया था। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक रेड बटन दिख रहा होगा जिस पे आप जाएंगे तो आपको दिखेगा delete एप्लीकेशन का साइन। अब दोस्तों इसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा जहां पर लिखा होगा I hereby give my consent to delete my joint option application under para 11.3 and 11.4 of EPS scheme.
अब दोस्तों अगर आप ये एप्लीकेशन delete करना चाहते हो तो आपको रेड बटन जो यहाँ दिख रहा है delete एप्लीकेशन का, उसके ऊपर जाकर क्लिक करना होगा। और जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको नेक्स्ट जो मैसेज आएगा वो होगा, dear member, your application for joint option has been deleted successfully. If you are willing to fill again then you can fill this application as a new request. और दोस्तों यहाँ पर जो नीचे येलो बटन दिया गया है ये है फिर से एक नया Joint Option Form भरने के लिए। दोस्तों ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिनको पता होगा कि delete एप्लीकेशन फॉर्म का बटन आ गया, लेकिन वो ये बात से डर रहे होंगे कि अगर मैं इस बटन पे क्लिक कर दूंगा तो फॉर्म तो delete हो जाएगा और नया फॉर्म मैं भर पाऊंगा कि नहीं भर पाऊंगा, यहाँ एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो दोस्तों उन सब के लिए मेरे पास जवाब है कि डेफिनेटली आप एक नया फॉर्म भर पाएंगे और इसको मैं अभी आपको प्रूफ भी करके दिखाऊंगा कि जब मैं इस बटन पे क्लिक करूंगा तो उसके बाद मैं सच में नया फॉर्म भर पा रहा हूँ कि नहीं भर पा रहा हूँ। तो दोस्तों जैसे ही मैं इस येलो बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो आप देखिएगा एक नया विंडो पॉपअप होगा और वो विंडो में आपको यहाँ पर पूछा जा सकता है कि आपका यूएएन नंबर क्या है, आपका आगे का डिटेल्स कैसा है। जैसे कि हम एक्चुअल एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं उस टाइम का जो प्रोसीजर होता है वही प्रोसीजर यहाँ पर आपको फॉलो करना पड़ेगा। देखिए आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि आपको यूएएन नंबर भरना है, नेम भरना है, डेट ऑफ बर्थ भरना है, आधार नंबर भरना है, आधार लिंक मोबाइल नंबर भरना है। और दोस्तों ये सेम प्रोसीजर है जो हम एक्चुअली अपने अकाउंट में लॉगिन करते वक्त करते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी इन्फॉर्मेशन भरनी है और उसके बाद आपको ओटीपी लेकर यहाँ पर लॉगिन करना है और उसके बाद जो आपको इन्फॉर्मेशन दिखेगी वो मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर हमने पूरी इन्फॉर्मेशन भर दी है और अब हम यहाँ पर ओटीपी लेने वाले हैं। अब दोस्तों हम यहाँ पर गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमको एक ओटीपी आ जाएगा। उस ओटीपी को दोस्तों हम यहाँ पर फिल करेंगे और उसके बाद वैलिडेट ओटीपी हम यहाँ पर करेंगे। अब दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे जैसे हमने वैलिडेट ओटीपी किया, हम जिस स्क्रीन पर आए ये वो स्क्रीन है जहाँ पर हम हमारा Joint Option Form भर सकते हैं। अगर आपने Joint Option Form पहले भरा हुआ है तो आप इस स्क्रीन को बहुत अच्छे से जानते हैं। यहाँ पर आपको आपकी इन्फॉर्मेशन भरनी है, अपने प्रूफ अपलोड करने हैं और उसके बाद सबमिट कर कर आप अपना जॉइंट एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। और दोस्तों ये सब मैंने आपको इसीलिए दिखाया ताकि आपको विश्वास हो जाए कि delete button दबाने के बाद में आप एक नया एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। और दोस्तों मैंने इन महाशय का फॉर्म फिर से एक बार भर दिया है, इनकी जो गलतियां हो चुकी थी यहाँ पर वो मैंने यहाँ पर ठीक कर दी है and this operation was successfully concluded. तो अगर आपसे अगर कोई गलती हो चुकी है तो दोस्तों इस delete button को यूटिलाइज कीजिए और अपना फॉर्म रेक्टिफाई कीजिए। आपके पास तीन मई तक का समय है, आप अपने एंड से इस फॉर्म को रेक्टिफाई करके फिर से एक बार सबमिट कर सकते हैं और जो भी टेंशन अभी तक आपको आ रहा होगा उस टेंशन से आप चिंता मुक्त हो सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके काम आई होगी और इस इन्फॉर्मेशन के साथ आप अपना फॉर्म सही तरह से सबमिट कर सकते हैं और सारी चिंताओं से मुक्त हो सकते हैं।
तो मित्रों, इसी तरह का छोटा छोटा कंटेंट हम आपके लिए लाते हैं जो आपकी ज़िंदगी में वैल्यू ऐड कर सके, आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में आपकी मदद कर सके और आपकी लाइफ को आसान बना सके। अगर दोस्तों आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल वैल्यूएशन। अगर आपको हमारे कंटेंट में वैल्यू दिख रहा है तो ज़रूर शेयर कीजिए अपने दोस्तों, अपने परिवारजनों के साथ, ताकि उनके ज़िंदगी में भी एक छोटा सा वैल्यूएशन हो सके, उनको भी मदद हो सके। तो चलिए दोस्तों, जल्दी ही मिलेंगे एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल वैल्यूएशन। धन्यवाद।